लगाओ इसको जाने को एसके टूंग जिसमें अफग्रेट किया गया था जिसमें कलर डिस्पले लगा दिया गया था अब ये 6310 जो है हमारे सामने आया है बॉक्स अगर आप इसका देखते हैं तो अगेन इसका बॉक्स भी जो है वो उस टाइम पे जो बॉक्स दाया करते थे मेरे खिल से आईफोन वगेरा इस तरह के आईपॉड वगेरा इस बॉक्स में आते थे आजकल किसी भी फोन को आप इस तरह के बॉक्स में नहीं देखते लेकिन उनने उस बॉक्स को यूज किया है इस मुबाल फोन के अगर आप प्राइस टाइक की बात करते है तो यह 8000 के प्राइस टाइक में आ रहा है और 8000 का जो प्राइस टाइक है पाकिस्तानी मारकेट में एक ऐसा प्राइस टाइक है भाई जहापर आप एक सस्ता Android फून खरीद सकते हो तो उस लहाज से दिस इस एक्सपेंसिव अगर आपको मैं यहां पर यह कहुना कि यह महिंगा नहीं है तो भाई यह ना सिर्फ महिंगा है बलकि यह ओवर प्राइस भी आप कह सकते हैं लेकिन having said that कोई भी बंदा अगर इस मुबाल फून को खरीद रहा है तो वो सिर्फ इस मुबाल फून के फीचस को देखते वे नहीं खरीद रहा है वो थोड़ी सी nostalgic value के लिए भी खरीद रहा है और वो हर बंदे के लिए different होती है तो मैं उस चीज को गेज नहीं करूँगा कि आपको इस मुबाल फून के साथ कितनी यादें वावस्ता है या को ऐसा सीन है फून जो है हमने YouTube मुबाल फून से मंगवा लिया था ये मुबाल फून मेंगा है लेकिन बाकी अच्छे मुबाल फून उनकी वेबसाइट पर होते हैं तो आप ज़रा जाकर उनकी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं घर बॉक्स के बैक साइट पर कुछ में हाइलाइट मेंचिन की गई है या पर 2.8 इंचिस का डिस्पले दिया गया है इसके इलावा भाई वो कह रहे हैं के जूम्ड मेन्यूज हैं तो आइकन बड़े बड़े नजर आपको आएंगे स्नेक गेम प्री लोड़िड आ रही है अब स्नेक गेम के बारे में ये है के बाई काफी लोगगी यादर जुड़ी होई और स्नेक गेम का प्री लोड़िड होना एक मज़़दा बात है उसके इलावा इसका एक मेन फीचर ये है के इसके अंदर एफ-एम रेडियो है मैं क्या वोलूँ यार मतलब ठीक है फीचर तरी साइट से थोड़ा सा मजाक हो रहा है लेकिन खेर कोई मुस्ला नहीं है हमारे पास जो कलर बलाक मौजूद है इसका ग्रीन कलर भी आता है और ग्रीन कलर यूट्ब मॉबाल फोंस के वालों के पास अवेलिबल भी था लेकिन सुफ्यान ने डिसाइड किया कि वह बलाक लेकि आएगा डॉंट नो क्यूँ सुफ्यान का बलाक से कोई सीन है हर बंदे के अपने शौक होते है मैं किसी को जज़ नहीं करता लेकिन बस सुफ्यान ने कर दिया तो हमएं ब्लाक कलर ही अन्बॉक्स करना पड़ रहा है क्योंकि वही कलर आ गया है बॉक्स यहाँ पर ऊपर से प्लास्टिक निकालने से खुलता है और फोन यह स्लाइड आउट हो जाएगा आप देख सकते हैं और नीचे वाली साइड पर जो दूसरा बॉक्स है उसके अंदर एकसेसरीज वगरा दी गई है तो इनको भी देख लेते हैं यह क्या भाई ओके वो पुराने वाली जो एरफोन्स नोकिया प्रोवाइड किया करता था काफी पहले वो ही डिजाइन में इयरफोन्स अभी भी आ रहे है और मुझे हरानगी यह हो रही है कि नोकिया अभी भी समझ नहीं पा रहा है कि उनको थोड़ा सा बेस्तर करना है चीजों को ना वो अभी भी उसी जोन में जा रहे है तो वो चीज है इसके इलावा आपको यहां पर क्या मिल जाता है भाई यहां पर आपको एक बैटरी रेकने को मिल जाती है जो कि रिमुवेबल है तो जिस तरा प Français में भी वे बैटरी थी वहां पर भी दी गई है लेकिन पहले फोन की बैटरी ही पूरी उतराती थी अब back side पर आपको ये plastic मिलता है और इसके अंदर बैटरी लगेगी और बैटरी के अगर आप capacity की बात करते हैं तो 1150 mAh की जो बैटरी है वो लगाई गई है again आप android वाली side से सोचेंगे तो बैटरी आपको काफी छोटी लगेगी लेकिन इसने उतनी बैटरी कंजूब भी नहीं करनी और दूसरी side पर I think charger है इसको भी हम खोल लगते हैं इस side पर I think सिर्फ charger और वायर होने वाला है देखते हैं कि charger और वायर separate है के नहीं okay warranty card हमें पहले मिल चुका है लेकिन इसके अंदर भी कोई card या manual दिया गया है और उसमें बताया गया है कि आप इस mobile phone को किस तरह use कर सकते हैं interesting बात यह है कि charger जो यहां पर आ रहा है वो micro USB वाला charger है लेकिन फिर भी यह detachable नहीं है तो जिस तरह पहले charger आते थे ना कि wire उसके साथ ही लगी होती थी यह उसी तरह का charger है और इसकी voltage है वो भी 0.1 ampere है तो काफी slow है 2.75 watt के उपर ही आपके mobile phone को charge करेगा तो 5 watt से भी कम की charging है यह provide करने वाला है फोन जो है वो यहां पर हमारे पास प्लास्टिक से wrap में मौझूद है इसको हम यहां से open कर लते हैं और फोन के अगर आप design की बात करते हैं तो जैसे मैंने बताया है कि पहले के निस वाज का screen size काफी बड़ा कर दिया गया है और उपर वाली side पर जो design है वो again shape front से वैसे रखने की कोशिश की है बाक से आपको एक camera मिल जाता है और बाक पर यह plastic का area भी है जिसमें आपकी battery जाएगी दो sim cards और एक memory card की option दी गई है again यार इस phone को अगर आप buy कर रहे हो ना तो आप या तो nostalgia के लिए buy कर रहे हो या फिर आप ऐसा second phone buy कर रहे हो लेकिन second phone भी अगर आपने बाय करना है तो आप इतना महंगा यह क्यों लोगे like 8000 में क्यों लोगे Nokia के अपने phone ही बटनों वाले आ जाते हैं कुछ 3-4000 से अच्छे phone आने शुरू हो जाते हैं तो आप इस phone पर पैसे क्यों invest करोगे मेरी समद से बाहर है लेकिन मैंने कर दी है ना तो मैं देख लेता हूँ आप ना ही करना बेतर है यार यह पता नहीं क्या मज़ाक है मैं phone को on कर रहा हूँ on नहीं हो रहा बैटरी डेड़ है अब इस तरह की चीज़ों की आते हैं नहीं रह गई हमें मतलब android phone जब भी डपा कोलते है रहा तो चार्ज होता है घर चार्ज करते है और फिर मिलते है यार एक वक्त हुआ करता था कि Nokia के phone's की बैटरी डेड़ नहीं होती थी लेकिन यह अन नहीं हो रहा था फिर चार्जिंग पर लगाया तो अन हो गया लेकिन सब कुछ छोड़ो यह सुनो में मजब नहीं कर रहा है यह जो वाइस है नहीं मत्ब इनकी genuine like original वाला सीन यह को fake नहीं किया हूआ यह चेक कर रहे हैं तो Nokia के अंदर को वादा बैठा वा था यह क्या हो रहा है and to be fair on this one एक चीज जो कि मैं रिलाइज करना हूँ यह है कि Nokia किसने जादा यूज किया या तो हमने यूज किया है और हमने बिलकुल Nokia के जो end time था उस टाइम पर यूज किया है या हमसे पुरानी जनरेशन नी यूज किया है जो कि हम ज़रा elderly हैं तो elderly जो लोग हैं उनके लिए this could make some sense because mobile phone sound जो बजा रहा है हमें बुरा लग रहा है लेकिन उनको जो है न वो help कर सकता है उसके इलावा हर चीज जो है वो काफी बड़े बड़े size में show कर रहा है तो वो चीज भी काफी interesting है एक चीज जो मुझे हैरानकून लगी है वो यह है कि इस mobile phone के अंदर मुझे facebook की application और browser दोनों नजर आए है तो वो चीज मेरे लिए हैरानकून इसलिए है क्योंकि इस mobile phone के डबे के उपर या इसकी specification में कहीं पर भी 4G mention नहीं किया गया तो I'm not exactly sure कि यह किस तरह से वो कर रहा होगा लेकिन चेक कर लगते हैं setting menu में जाके इस mobile phone के अगर आप setting menu की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं यह setting menu यहां पर मौझूद है और एक और चीज जो कि बड़ी interesting है वो यह है कि इस mobile phone के जो viewing angles हैं वो बहुत ही बुरे हैं like उपर से आप देख रहे हैं यह screen इसकी में off नहीं कर रहा लेकिन हलका सा angle change होता है तो इसकी screen गायब हो जाती है और setting menu के अगर आप जाते हैं तो connection setting दी ज़रूर गई है लेकिन इसमें सिरफ Bluetooth की option अवेलेबल है तो वो 4G और Wi-Fi hotspot की facility आपको provide करते हैं जिसकी वएसे बहुत जादा लोगों के लिए वो mobile phone जो है वो एक sense वाली चीज़ बन जाते हैं कि अगर आपने एक दूसरी sim चलानी है या internet चलाना है तो at least आपको Wi-Fi की facility मिल रही होती है लेकिन इस mobile phone में ऐसा कुछ नहीं है camera यहाँ पर दिया गया है बिलकुली basic camera है और again camera के अंदर भी बहुत जादा lag है मैं आपको यहाँ पर दिखा सकता हूँ camera बकाइदा lag करता है और I don't know कि इस camera को कौन बंदा यूज़ करेगा बिलकुल ही basic किसम का जो camera है वो दिया गया है तस्वीरें फिर भी ठीक ले रहा है बुरी नहीं है लेकिन then again like this phone is only made for people जो अपने nostalgia में याद तो रहना चाह रहे हैं या फिर उनको यह design पसंद है मेरे अद्गित कुछ लोग है जिनको मैंने बताया कि 6310 का 2021 वर्जन आगया तो वह काफी excited थे यही वज़ा है कि मैंने इसको आपको show भी किया है बट honestly speaking design भी इसका बिलकुल ही नया कर दिया गया है और अंदर भी कोई ऐसा feature नहीं दिया गया जो कि मैं कहा सकूँ कि interesting हो snake game ज़रूर दी गई है तो हम उसको खेल लते हैं before ending this video because snake game खेलना ज़रूरी है और arrow master racing attack के नाव से भी कुछ games दी गई है और उसके इलावा भी काफी games हैं जो कि इस mobile phone के अंदर already available है आप इनको खेल भी सकते हैं snake की game by the way main पे ही पड़ी हुई है तो वो चीज है और snake game भी color कर दी गई है और इसके अंदर I think कुछ changes भी की हैं उनने तो design इसका change हो रहा है लेकिन overall वो ही इसके rules हैं जो पहले हुआ करते थे और पहले इची लगा करती थी अब मेरा खेल से PUBG बेतर है पब जी खेल लेते हैं चाल बड़े हैं जो अब सब्सक्राइब कर लीज़ेगा वीडियो पसंदिए तो जरूर लाइक कर दीज़ेगा दूस्तरा शेयर कर दीज़ेगा इस वीडियो में इतना ही अपना ख्याल रखेगा दिस विलाल से निगाव अलहाफेज